राजस्थान में विधान सभा चुनाओं को काफी कम समय रहे गया और अभी जो दोर चल रहा है वह दोर है भाजपा हो या कांग कॉंग्रेस दोनों पार्टियों के दावेदारों का नए नए चेहरे सामने आ रहे हैं और पार्टी हर एक सीट पर अपनी नजर बनाए हुए है उसी में उदेपूर विधान सभा शहर विधान सभा की बात करें तो इसकी भी अलग कहानी है ये बाजपा का गड़ कहा जाता है कॉंग्रेस लगात्तार यहाँ पर मेहनत कर रही है कि इस बार पार्टी में परिवर्तन आए और यह सीट कॉंग्रेस को प्राप्त हो यहाँ पे 30 से जादार दावेदारों ने दावेदारी दिखाई है उदेपूर विधान शाह सभा शहर स्वीट से हमारे साथ में कॉंग्रेस के पार्टी के नेता हैं उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि इस बार क्या इस्तती है किस तरह से चुनाओ लड़ रहे हैं आप से जानें करताओं के आगरप है और बहुत से समाज के विविन वर्गों से लोगों ने हमें रोजसाहित किया और आगे आकर विधान सभा चुनाओ लड़ने के लिए का है इसी के संदर्ब में मैंने अपने कारिकरताओं के साथ चुनाओ लड़ने की मंशा किया है और हमने बूत इस सरब जाएंगे हम जनता की विकास के लिए जनता की सुधा के लिए कर इन सभी चीजों के लिकर हम चुनाओं में जाएंगे स्थावेदार तो 30 से ज्यादा है कि ज्यादा होने का यह कारण है कि कांग्रेस कारिकर्टा में उच्छा है और इस बार सबको लग रहा है कि इस बार जीतेंगे तो कारिकर्टा देख रहेंगे इस बार हमें भी मोका मिले बरसों से आम कारिकर्टा शुकार करने में असमर्थ हैं बाहरी में कौन है बाहरी में अब मैं नाम तुन लेता हूं कुछ ऐसे बाहरी को नाम सुन रहे हैं लेकिन सारी जिंग तौर पर कहना है तदू चर्चाओं में राश्ट्री प्रवक्ता गोरो वल्लब है और एक दिनेश जी खोड़निया जो उख दर्द में उनके सामने जा सके सुबह शाम कभी मिल सके और बाहरी करता बाहरी उमीदवार आखिर बाहरी होता है अगर बात करें तो भाजपा को भी लें तो बाहरी आए जैसे कटार्या जी वह भी बाहर से आए उन्होंने यहाँ पर राच किया लंबे टाइम नहीं मतलब समझ機會 आपकी उनकी स्कूलिंग से लेकर उनके चात्र जीवन से सीजिक वह उदयपूर ते पैदाएश पली देल वठाषक लें अपना सारा जीवन फियाम हम नप्पश करें सकतें अच्छा आप बताईए यहां पर काफी विरोध भी चल रहा भी शनिवार को यह आपके निरक्षक आया तो उनके सामने जड़ब जिसी स्तती भी बन गए अच्छा विरोध इसे कोई बात निया था चोटी सी बात थी समझने में अफैर हो गया था और कुछ लोग थे बाकि हमारे जोड़ूसों लोग जड़ब जाया थे और उन्हों नों को लगा कि यह तो उन्होंने कोई ऐसी बात के दियो गए तो कुछ हमारे कारिकर्टा हो जड जिंदाबाद समने आशोगिलो जिंदाबाद के नरे लगाए और वो सब संगठन के हित में बात करना है अच्छा आप क्या कहते हैं बाहरी जो भी प्रतियाशी है वह अच्छी है या आप शहर बाले कोई मोका देना उद्धेपूर शहर में काफी सालों से लोग काम कर रहे है उनकी इच्छा है कि उद्धेपूर के किसी भी जन प्रतियाशी होगा तो 100% जितेंगे बारी के लिए भी अगर कांग्रेस करें करता है तनमन से भी लगेगा लेकिन बहुत मुश्किल रहेगा जितना क्योंकि बारी बारी होता है और लोगों का जोश उसके लिए नहीं जि रख रहा हाई कमांड का कि अगर वह रिगन मंत्री गिर्जा व्यास जी उसमें वह स्वस्त नहीं थी यह किसी ने देखा नहीं वह चलनी पारी थी लिकिन उनको है कम वोटों से हार का उनकी नाम नहीं नहीं वह जीती भी एक हजार से तो वह अच्छी है मन निराष्टी ने विदानसभास शेत्र से हारती जा रही है इस बार क्या उमीद है है इस बार सो 50 उमीद है कि कांग्रेस का परत्याशी उद्यपुर्स से जीटेगा परंतु उसके कुछ कारण है अगर उद्यपुर शेयर में कांग्रेस के परत्याशी को hivaEst का फेराना है और कांग् एक्षवल सर्वे और एक्षवल फीडबेक अगर एसी सी तक पहुचा बढ़े नेता तो पेशा और उन्होंने फैसला लिया तो हंड्रेट परसेंट इस उदेपुर के प्रत्याशी राजी जी स्वाल का होंगे क्योंकि सबसे मजबूत धरातल पे और सबसे ज्यादा कारी करत करता ही है अपने आपको कारेगरदा बता रहे दिने श्रीमाली हो कोई भी हो हम लंबे समय से कॉंग्रेस के लिए काम कर रहें तो वह भी एक तरह से कॉंग्रेस की है एक्षवली उदेपूर की जो इस्तिति आप विदान सभा की इस्तिति देखेंगे तो उसमें जाती पार्षद रहा मेरे जैसे एक जनरेशन को प्रवाववित करने वाले वेक्ति हैं राजीव शुहल का तो इतना लंबा समय देने के बाद आज वो मैदान में हैं वो चाहते हैं कि जन सेवा करें लोगों के लिए काम करें तो इसलिए पूरी टीम समस्तित लोग मिलके और मां अगर राजीव जी नहीं करते हैं तो मैं भी अपना आवेदन देता क्योंकि मुझे पता है कम से कम अकबार में नाम छपेगा लोग मेरे समाज के मुझे पूछेंगे मोसिन खान ने भी दावेदारी करी विदान सभा प्रताशी के रूप में अब ऐसे ऐसे करीबन करीबन म सब्सक्राइब करें तो सभी लोग भी हमारे ही हैं तो सभी मिल जूल के और आजी जी स्वाल का के पक्स में काम करेंगे अगर प्रत्याशी बनाया गया अधेपुर से तो हंड्रेट परसेंट हम कोशिश करके और विजय पता का फिर आएंगे इस शेहर में अच्छा आप व में ग्यारा चुना हो गए दो बार सिर्फ कॉंग्रेस जीत पाई है त्री लोग जी पूर्विया और केंद्री मंत्री गिर्जाव्याज जी ऐसा क्या हुआ आपको क्या लगता आप तो काफी लंबे टाइम से कॉंग्रेस को दिए कारिकरताओं को नहीं संभला कैसे मतलब उनके काम नहीं हुए विकास करा सरकार ने करा कारिकरताओं को समर्थिस पहुंच नहीं दिया है उन्होंने कैसे आप एक्जाम्पल तो बताई कि क्या हुआ ऐसा कि 1967 के बाद में पूरी परिवर्तन आ गया इस्तानी ने ता लोगों से इसे काकर से गिरे रहे देते जो कारि को देखते हैं उदेपूर को देखते हैं उदेपूर सहर विदान सभास से यूथ के तौर पर देखता हूं पार्टी को की मतलब एक बड़े से बड़ा नेता के पाद यूथ फोच्पना बोज मुस्किल हो रहा है और उदेपूर में देखा है कि अभी हमारे बीच में से हम हमारे बीच में निकल में गएं कोई परिवार बात से रिखत वटन से काड़ी किसी एक विकति की, वर यह पूरे पारटी की बात वरी, तो पार्टी की, बारे विच्पना पीचार कर सकते हैं, कि को भी टिकेट डेभ, हम उनके साथ में हैं, काम पर्देगे São मैं चाहता हूं कि में हमारे मने हम लोल कल अ करता मुंहीं पाना मुष्किल हो रहा है कि उसके पहले जो थे उनके पास था हम नहीं पहुंच पाते थे उसका कारण यह था कि पहले बड़े-बड़े लोग उनके साथ जुड़े को रहते थे एक कारिकता आम कारिकता मान संबान नहीं मिलता है आज मैं देख रहा हूं कि जिलाजेक्स बनने के बाद में हमें मान तक भी पहुंच रही हो और उसको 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 पहुंचने कारणी है कि एक मजबूर पर जड़ मिली है मैं इससे पर मजबूर नहीं थी कारो ज़ो की पर दिकता हुआ और बारी बारी व्यक्तियों के लिए किया चाहता हूं आप आपके जिद जिगे के आप वह विधान साहां वहां पर तैयरी करो आप वहां पर अच्छी परपेर से जितोगे बाकि आप यहां उदेपुर्णा आके बारी करें ना मैं नहीं जी सकता है अगर दे दिया टिकेट हैं कटर कॉंग्रेशी है पार्टी सिंबल पर जो भी आएगा उसके साथ हम काम का चाहां बता है बारी किसी को टिकेट मिलगे आपके इस्टेंट रहेगा देखे बारी का टिकेट का तो ऐसा है कि बारी उमीदवार जब चुना हो आते तब शहर में आके अपना काम करने लुक्त होचना अवह अउदेपूर में रह रहा है नई रहा है तो वह सबस्से बखर्यशन होती है अगर मिल जाता है करता है तो पार्टी जो भी हमें निर्देश करेगी मिल जाता है तो पहले वी रूध्य है और मिलने के बाद समर्थ के साथ करना काम करना कां क della सлемथ है प पाइटि हैं हमारी कॉंग्रेस पाइटी हमारी माँ यह है पर जैसे परिवार के इंदरी जिसे उसके अलग-अलग बेटे होते हैं उसके अलग-अलग पुत्र होते उसी हिसाब से अभी आए-ए-ए-ई-इस बन गया तो बागी बेटा को इता को मतलब नहीं है और इक डोक्ट हमारे बीच में लड़े ही नहीं है आप बाहरी की बात कर रहे हैं जैसे हम लोग सब अलग-अलग वार्डों से बूच से आते हैं तो हम लोग क्या करते हैं जनता का जो मूड है वो भी हम देखके आते हैं लेके आते हैं हम केवल कांग्रेस के कारी करता नहीं हम पूरे जनता क तो जनता का यह उमूर होता है ऑपने बीच का आदमी हो केवल कारिकरताओं की बात नहीं एक रहेंगे हैं अपने बीच का आदमी होगा तो वह हमारे साथ हमेशा सभावारी नेता अभी विरोध है आपका भी हो गई है रही नेता नहीं होना जो पार्टी के लिए काम करेंगे लेकिन यदि यहां के लोकल जो राजियू जी स्वालका है जो 36 कौमों के साथ रेते हैं हम राजियू स्वालका के समर्तक हैं हम राजियू स्वालका के लिए बात करेंगे लेकिन हम बहारी प्रत्यासी बिलकुल बरदास नहीं करेंगे बहारी प्रत्यासी को अगर मिल गया तो बहारी प्रत्यासी को मिल गया तो प्रत्यासी करेंगे इसमें कुछ वो नहीं है लेकिन पहली प्रात्मिक्ता हमारे बहारी प्रत्यासी नहीं होना चाहिए उदेपुर का लोकल प्रत्यासी होना चाहिए मात्र एक ही वेक्ति में राज अधिकारियों से बात की सभी का एक ही कहना है बाहरी प्रत्याश्यों को कताई बर्दाश्ट नहीं किया जाएगा लेकिन यह भी है कि बाद में समर्थन दिया जाएगा एबीपी नियूस में वीपिन सोलंगी उदैपूर